लालची रसोई में फ़ूड लवर्स का स्वागत है। आज हम बनाएँगे पापड़ी चाट। इस तरह से पापड़ी चाट आप घर में बनाइए, जो बहुत ही हाइजीनिक भी बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके लिए हम ले रहे हैं दो कटोरी मैदा। उसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसमें हम एक चम्मच काला जीरा क्रश करके डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन क्रश करके डालेंगे। अब इसमें हम चार चम्मच तेल मोयन के लिए देंगे। हम यहाँ पे चार चम्मच पहले देंगे, अगर कम पड़े तो बाद में एक चम्मच और ऐड करेंगे। पापड़ी के लिए वैसे भी ज़्यादा मोयन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसमें मुट्ठी बाँध कर देखने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह हम एक चम्मच और मोयन ऐड कर रहे हैं और इस तरह हम सब मैदे को अच्छी तरह मिलाएँगे और थोड़ा थोड़ा पानी देकर एक डो तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैदा को अधिक ज़रूरत नहीं है, बस हम एक डो तैयार कर लेंगे और इसे रेस्ट भी देने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत गूँथ कर हम तुरंत इसका पापड़ी बना सकते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पर एक रोटी बेल लूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर छोटी छोटी लोई बनाकर छोटी छोटी रोटी पूड़ी की तरह बेल कर आप पापड़ी बना सकते हैं, लेकिन मैं टाइम के बचत के लिए यहाँ पर एक बड़ी रोटी बेल रही हूँ और वहाँ पे फोक की सहायता से सब छेद कर दूँगी रोटी में। इस तरह पापड़ी जल्दी भी बन जाती है और आसानी से बन जाती है और ढक्कन की सहायता से गोल गोल पापड़ी काट लेंगे और हम सब पापड़ी को एक एक करके निकाल लेंगे। इस तरह पापड़ी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। अब हम तेल गरम कर लिए हैं। तेल को गरम करके इसका फ्लेम एकदम लो कर देंगे, उसके बाद हम इसमें पापड़ी डालेंगे, क्योंकि पापड़ी को हम लो फ्लेम में ही फ्राई करेंगे तभी वो क्रिस्पी बनेगी। इसको फ्राई करने में कम से कम 10 मिनट से अधिक लग जाएँगे, क्योंकि धीरे धीरे इसे फ्राई करके हम लाल करेंगे। इस तरह पापड़ी लाल हो गई है, अब इसे हम निकाल लेंगे और दूसरे बैच की भी पापड़ी हम फ्राई कर लेंगे। इस तरह से पापड़ी बनाने से बहुत ही क्रिस्पी बनती है। देखिए, एक तोड़ के देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है। अब हम इस पापड़ी का चाट बनाते हैं। चाट के लिए हम एक प्लेट में पापड़ी को अरेंज कर देंगे। यहाँ पर मैंने आलू को उबाल कर कट करके रखा है, उसे डालेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्ची भी स्प्रिंकल करेंगे।
यहाँ पर धनिया पत्ती का ग्रीन चटनी बना के रखे हैं, उसे डालेंगे। मैंने धनिया पत्ती और इमली की चटनी आगे से बना कर रख ली थी। यहाँ दही पर मैंने एक चम्मच चीनी और थोड़ा सा नमक मिलाकर रखा है। इसे हम अच्छी तरह पूरे पापड़ी में फैला देंगे। पापड़ी चाट में दही की मात्रा ज़्यादा रहती है और यहाँ पे थिक दही का इस्तेमाल करिएगा, पानी वाले दही का इस्तेमाल नहीं करिएगा, तब चाट अच्छी बनेगी, नहीं तो हमारा चाट पानी पानी हो जाएगा। फिर इसके ऊपर हम ग्रीन चटनी डालेंगे और फिर यहाँ पर हम इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे। चाट में चटनी की मात्रा ज़्यादा रहने से चाट खाने में मज़ा आता है। फिर हम इसके ऊपर भुजिया स्प्रिंकल करेंगे। मेरे पास पतला वाला सेव नहीं था, इसलिए मैंने थोड़ा मोटा वाला सेव का इस्तेमाल किया है। इसके ऊपर फिर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे। इसके ऊपर बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज स्किप कर सकते हैं। उसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। फिर हम यहाँ पे थोड़ा सा और इमली की चटनी ऐड कर रहे हैं और लास्ट में हम कुछ अनार के दाने डालेंगे, जो कि चाट का स्वाद और बढ़ा देगा और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। इस तरह हमारा पापड़ी चाट तैयार है। इस तरह आप अपने मेहमानों को पापड़ी चाट बनाकर खिलाइए, जो देखने में भी बहुत सुंदर और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।